नमस्कार दोस्तों, मैं दिनेश एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूँ Bagwani Bazar पे। तो दोस्तों, आज आपके लिए मैं बहुत ही ख़ास एक पेड़ लेकर आया हूँ, जो कि हमारे भारत का एक राष्ट्रीय वृक्ष भी है और उसके बारे में बहुत सारी बातें भी कही जाती हैं, उसके बारे में मिथ भी है अगर मैं कहूँ, क्योंकि मिथ हमारे भारत में जगह जगह कई चीज़ों पे होता है। तो वो मिथ भी आज मैं आपका दूर करने वाला हूँ। तो वो पेड़ जो है वो है बरगद का पेड़। बरगद का पेड़ है जो वो एक्चुअल में क्या है, हमारे उसकी बहुत जो हमारी पुरानी कथाएँ हैं उनके बारे में बहुत सारी चीज़ें बताई गई हैं। मतलब जो मिथ में मिथ कहे जाए मिथ भी है और कुछ पूजाएँ या देवताओं से रिलेटेड भी है वो। और मैं इसके बारे में आपको बताऊंगा कुछ, और उसके बाद फिर मैं आपको दिखाने वाला हूँ बरगद के बॉन्साई, जो हमारे पास बहुत ही खूबसूरत हैं। और जैसे कि पीछे आप यही देख लीजिए, ये इस तरीके के आपको मैं बॉन्साई दिखाने वाला हूँ, जो कि हमारे बॉन्साई है, मॉल शॉप, जो शॉपिंग मॉल होते हैं, Hospitals होते हैं, रेस्टोरेंट होते हैं, तो काफ़ी सारी जो लग्जरी जो जगह होती है वहाँ पर इनको हम बेचते हैं और इनके ऑर्डर आते हैं हमारे पास। तो आज मैं इन्हीं के बारे में बात करने वाला हूँ, तो आप बने रहिएगा मेरे साथ। तो थोड़ा इनके बारे में मैं बताता भी रहूँगा आपको, और जो मैंने बताया आपको, और इसके हाँ इसके कुछ जो है औषधि भी गुण भी हैं इसके, जो मुझे लगता है कि ज़्यादातर लोगों को नहीं पता होगा, तो आज मैं वो भी बताने वाला हूँ। तो पहले तो मैं बरगद के बारे में यहीं से ये बर, इसके बारे में बताता हूँ। देखिए, ये देखिए बोनसाई, ये हमारा जो है Premium Bonsai है, बहुत ही खूबसूरत है और इसे बनाने में मतलब काफ़ी समय लगा, ये बहुत पुराना है और इसको ये शेप जो दी गई है, ये शेप भी मतलब दी गई है इसको, और इसकी रूट्स और ये जो इसका स्टैम्प है नीचे का, वो बताता है कि ये कितना पुराना है। ये दे, ये आप जो देख रहे हैं, इसकी जो एरियल रूट्स होती है उनको नीचे की तरफ इसके थ्रू देकर इसको भी आ, ऐसा ही बनाया, इस तरीके से ये मोटी हो जाती है और अच्छा लुक देता है फिर। तो दोस्तों मैं बात कर रहा था मिथ की, तो मिथ की बात करते करते मैं आपको यहाँ भी ले, दूसरे वाले बोनसाई पे भी लेकर चलता हूँ। मिथ ये है कि लोग कहते हैं कि जो बरगद का पेड़ वृक्ष है वो घर में लगाना ही नहीं चाहिए, कहते हैं उस पर भूत प्रेत रहते हैं और मतलब जिस मकान में उसे लगाएंगे वो मकान को जो है अच्छा नहीं होता है, बहुत नेगेटिव एनर्जी रहती है। बट ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों। सबसे बड़ी बात तो ये है कि जो हमारा जो हमारा जो वृक्ष है, जो पूरे भारत का जो राष्ट्रीय वृक्ष है, क्या ऐसा हो सकता है कि उसके इतने सारे नेगेटिव मतलब कुछ प्रमाण, कुछ नेगेटिविटी हो उसमें इतनी? नहीं, क्योंकि उसमें कुछ खास है, वो तभी हमारा राष्ट्रीय वृक्ष है। तो ये ये भी देखिए दूसरा वाला बोनसाई, इस बोनसाई को देखिए। और जो बरगद का जो वृक्ष है दोस्तों, इसमें ये जो नेगेटिविटी बताई गई है कि भूत प्रेत है, घर में नहीं लगाना चाहिए, तो दोस्तों ये सारी चीज़ें ना एक्चुअल में होता क्या था पहले कि कोई कुछ लोग जैसे बरगद का पेड़ लगाते थे अपने घरों में, तो वो बरगद का पेड़ विशाल हो जाया करता था, तो विशाल हो जाया करता था, तो जैसा आप देख रहे हैं ऐसे ही वो बहुत बड़ा हो जाया करता था, फैल जाया करता था, तो छाँव तो अच्छी देता था, लेकिन क्या होता था, जो ये आपकी जो जड़ें देख रहे हैं जो इसकी, ये जो जड़ें हैं, ये बहुत ज़मीन के अंदर बहुत दूर तक जाती हैं। अच्छा दूर तक जाती हैं तो जिस वजह से अगर कोई दीवार आ जाती है बीच में या कोई नींव होती है मकान की तो उसको भी वो हार्म पहुंचाती है। तो जिसके वजह से मकान गिर जाते हैं। काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स आ जाती है मकान को, इससे गिर जाते हैं मकान या दीवारें टेढ़ी हो जाती हैं। और जो ये रूट्स होती हैं, जो देख रहे हैं एरियल रूट्स होती हैं, ये भी जगह जगह से जैसे लटकती रहती हैं। तो जहाँ वो ज़मीन तक पहुँची, वो ज़मीन को पकड़ कर कर उसके बाद वहीं से ही एक पेड़ का रूप ले लेती है। तो इस वजह से ये बहुत ज़्यादा फैलने लगती है घेराव में। तो ये सारी चीज़ें होने के वजह से तो इसको फिर कहा गया कि भाई ये घर में नहीं लगाना चाहिए। अब वो घर में इस वजह से नहीं लगाया जाता तो वो बात घूम फिर के अब ये ऐसा मिथ बन गया है लोगों में कि इस वृक्ष को लगाना ही नहीं चाहिए घर में। परंतु हमारे पास जो है दोस्तों, वो जो है पोट के अंदर हमने इसको लगाया हुआ है, पुराना वृक्ष है और इसमें तो कोई ख़तरा ही नहीं है कि मतलब इसकी जो जड़ें हैं कि मकान के अंदर नींव में घुस जाएगी, मकान को तोड़ देगी, वो भी ख़तरा नहीं है। और ये तो बहुत ही मतलब अच्छा वृक्ष है मतलब देवी देवताओं का माना जाता है। पूजा भी करते हैं, आप देखते होंगे कई बार बरगद के पेड़ के ऊपर जो माताएँ बहनें होती हैं, वो धागा बांधती हैं, पूजा करती हैं, जल चढ़ाती हैं। तो इसकी तो बहुत सारी ये सारी चीज़ें भी इसके स्पेशल जो चीज़ें हैं वो ये सारी भी चीज़ें हैं इसकी। और अब दूसरे बरगद की तरफ़ चलते हैं। ये देखिए, बरगद का जो बोनसाई है, इस बोनसाई का तो लुक ही अलग है। जैसे अभी हम एरियल रूट्स के बारे में बात कर रहे थे, एरियल रूट्स जो नीचे जाती है और ज़मीन को पकड़ करके दूसरा एक वृक्ष के रूप ले लेती है तने का, तो वो लुक यहाँ आता है। ये देखिए, ये जो देख रहे हैं आप इसकी एरियल रूट्स, ये सीधी नीचे गई और नीचे जाके इसने पकड़ की और उसके बाद पूरा जैसे दूसरा वृक्ष तैयार हो गया हो, वैसे इसमें अलग अलग ये देखिए अलग अलग काफ़ी सारे बन गए हैं ऐसे तने। तो ये सारी चीज़ें भी हैं। दोस्तों, अभी तक तो बात हुई मिथ की और हमारी धारणाओं की, लेकिन अब मैं कुछ औषधीय जो इसके गुण हैं वो भी मैं आपको बताना चाहूँगा। ये पूरा का पूरा जो बरगद जो वृक्ष है, ये हमारे काफ़ी औषधीय में भी काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। नेपाल के लोग तो इसके पत्ते और इसकी जो छाल होती है पेड़ की और इसकी जड़ें, वो तीनों ही इस्तेमाल करते हैं। तो उसमें क्या है कि जैसे बच्चों को दस्त लग जाते हैं तो उसके लिए जो इसकी जो नई पत्तियाँ जो निकलती हैं वहाँ उसका इस्तेमाल होता है। और जो इसकी छाल है, छाल में जैसे किसी को सूजन आती है, सूजन में भी काफ़ी फ़ायदा करती है, तो छाल का भी इस्तेमाल होता है, जड़ों का भी इस्तेमाल होता है इसी तरीके से। और जैसे हमारी बॉडी में कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाता है तो उसको भी ये कंट्रोल करता है, तो उसमें भी बहुत बेनिफिशियल है। और कहा गया है कि इसमें जैसे इसके बारे में जो मैंने जानकारी ली है जहाँ से, वहाँ से इसमें यह भी कहा गया है कि high blood high blood pressure जो शुगर होती है, high sorry high blood pressure में भी इसके काफ़ी बेनिफिट है। तो दोस्तों आइए अभी मैं आपको एक और बरगद दिखाता हूँ, आइए बोनसाई का। ये भी काफ़ी खूबसूरत और पुराना ही है। ये सारी जो है हमारी लग्जरी कलेक्शन है। अगर आप इन्हें मंगवाना चाहें तो आप इन्हें व्हाट्सअप जो दिया गया नंबर है स्क्रीन पर, व्हाट्सअप नंबर है, उस पर आप ऑर्डर कर सकते हैं, हमें कांटेक्ट भी कर सकते हैं।
ये देखिए, इसका ये अलग रूप है देखिए, इसमें ये इसकी जड़ें देखिए किस तरीके से गई हुई है घूमती हुई। तो ये भी बड़ा खूबसूरत है और बहुत ही सुंदर है। तो बात हम कर रहे थे इसकी औषधि की, तो औषधि में इसकी जो जड़ें हैं, इसकी जड़ों का भी इस्तेमाल होता है। और आपने देखा होगा आजकल क्या होता है, कई बार के मुँह से दुर्गंध आने की प्रॉब्लम भी होती है। तो मुँह से ये तो बहुत कॉमन है, ज़्यादातर लोगों को ये हो जाती है तो वो परेशान रहते हैं। काफ़ी सारे इसमें इलाज करते हैं। लेकिन एक जो मैं नुस्खा बताऊँ औषधि का, वो इसके जो जड़ें होती हैं उसकी अगर दातुन करते हैं तो वो दातुन भी उसमें काफ़ी फ़ायदा करती हैं। ये सारी चीज़ें जो हैं आपको बरगद से इतनी सारी आपको फ़ायदे हैं, इतने सारे बरगद से आपको। आइए मैं आपको और भी बॉन्साई दिखाता हूँ। अभी क्या है कि ये जो थे हमारे बॉन्साई, ये जो हम बॉन्साई है ये लग्जरी कलेक्शन थी हमारी, ये काफ़ी एक्सपेंसिव है। तो दोस्तों अब मैं आपको वो बॉन्साई दिखाने जा रहा हूँ जिसे मतलब थोड़े से रेंज में कम है, जिसे कोई लेना चाहे तो ले सकते हैं, बट वो उन उनकी रेंज से जो दूसरे वाले बॉन्साई है उनकी रेंज से काफ़ी कम है। तो आइए ये कुछ ये देखिए आप, ये हमारे छोटे पोट में लगे हुए हैं, छोटे बॉन्साई है बरगद के, ये भी काफ़ी अच्छा रूप ले रहे हैं। ये देखिए, ये तो डबल तने में है। और इसको देखिए आप, इसका तो जवाब ही नहीं है। देखिए इसका क्या खूबसूरती बनी हुई है इसकी, नीचे से ऊपर तक बहुत ही खूबसूरत दोस्तों बरगद लग रहा है ये देखने में। और ये थर्ड वाला देखिए आप, जैसे कई बार दो तने वाला जैसे बरगद हो जाता है विशाल, उस तरीके से क्रॉस करती हुई देखो इसकी शाखाएं जा रही हैं, बहुत ही खूबसूरत प्रतीत होता है देखने में। तो इसे आप चाहें अपने ऑफिस में लगाइए, अपने आ, किसी ऑफिस में लगाइए, या अपने चाहें तो घर पे भी इसे आप लगा सकते हैं एंट्रेंस पे, अगर आपका घर है घर के एंट्रेंस पे लगाइए तो बहुत अच्छा रहेगा। शुभ है ये, काफ़ी शुभ पौधा है, इसको लगाना बहुत ही अच्छा है। मतलब उस मिथ पे मत जाइए कि इसमें भूत प्रेत है, ये आ, ऐसा होगा, नेगेटिव एनर्जी होगी, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो जैसा मैंने आपको बताया वीडियो में वैसा ही है, तो इसे आप ज़रूर लगाइए। और आप अगर इसे ऑर्डर करना चाहते हैं, मैं फिर से कहूँगा कि दिए गए स्क्रीन पे नंबर पर आप कांटेक्ट कीजिए, व्हाट्सअप कीजिए। ऑल ओवर इंडिया हम इसमें शिपिंग दे रहे हैं दोस्तों। बाकी पैकिंग की बात करें तो पैकिंग तो हम इसकी स्ट्रॉन्ग करते हैं। इसका एक वुड का बॉक्स बनाएंगे, बॉक्स के अंदर इसको प्रॉपर पैक करेंगे और वायरिंग करके इसको प्रॉपर, तो ताकि हिले भी नहीं। आइए मैं दिखाता हूँ वो भी कैसे करते हैं। आइए, एक बॉन्साई अभी हमारा पैक हो रहा है, आइए यहाँ पे आइए देखिए, इस तरीके से इसका वुड का बॉक्स बनाया जाता है।
ये तो फाइकस का आ, है बोनजाई लेकिन आ, सब और भी जो बोनजाई है वो भी ऐसे ही जाते हैं। इस तरीके से प्रॉपर इसके जो पोर्ट होता है उसको बाँध दिया जाता है वायरिंग से ताकि हिले ना और वुडन से इसका बॉक्स बनाकर उसके बाद इसको बॉक्स में पैक किया जाएगा प्रॉपर अच्छे तरीके से सील किया जाएगा और एयर के लिए जगह छोड़ी जाएगी ताकि एयर जाए उसमें ख़राब ना हो ये और सेफली ये आप तक पहुँच जाएगा। तो दोस्तों ये सब आप देखते हुए ये आप तक बहुत अच्छे से पहुँच जाएगा। तो देर मत कीजिए और जो ये मिथ है बरगद का, ये आप ख़त्म कीजिए। तो दोस्तों, अब इस वीडियो को, इस वीडियो में मैं आपसे इजाज़त यहीं चाहता हूँ, लेकिन अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि हो सकता है कि कोई ऐसा हमारा देखने वाला हो जो इसके बारे में जानना चाहता हो या ये इस बोनजाई को लेना चाहता हो हमारे पास से। बोनजाई तो हमारे पास बहुत सारी कलेक्शन है अलग अलग है, फाइकस है और कैजुरिना है और ये जेड है, काफ़ी सारे बोनजाई है हमारे पास। तो ऑर्डर तो आप इन सब का भी दे सकते हैं, पर स्पेशल आज मैं जो आपको जो वीडियो बनाई है इसका मकसद यही था कि जो मेन बरगद का है जो वृक्ष है उसके बारे में बताना और उसके बोनजाई के बारे में बताना। तो दोस्तों आपसे मैं फिर से एक बार कहूँगा कि हमारे इंस्टा और फेसबुक पे भी आप लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और फॉलो भी कीजिएगा और इंस्टाग्राम के साथ साथ यूट्यूब पे भी सेम लाइक सब्सक्राइब और फॉलो शेयर। तो दोस्तों मिलता हूँ फिर अगली वीडियो में, तब तक तब तक के लिए नमस्कार।